हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? मैं M S Khan and welcome to my YouTube channel the Learner Wings, उड़ान आपकी कोशिश हमारी। तो चलिए स्टूडेंट, बिना टाइम को वेस्ट किए अपने टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे आपको यहाँ दिखाई दे रहा होगा वीडियो के अंदर कि क्या हो रहा है, आप देख सकते हैं बच्चों, यहाँ से ब्लड निकल रहा है ना, ब्लड निकलता है, जिसको बच्चों हम क्या बोलते हैं, nakseer कहते हैं। तो ये ब्लड क्यों आता है, क्या-क्या वजह है, चलिए समझने की थोड़ी सी हम कोशिश करते हैं कि वो क्या-क्या वजह है जिनकी वजह से हम कह सकते हैं कि nakseer होती है। तो nakseer फूटना, इसको हम क्या बोलते हैं, nakseer फूटना भी कहते हैं, जिसको हम इंग्लिश में स्टूडेंट एक और नाम से जानते हैं, जिसका नाम होता है Epistaxis. ठीक है, तो स्टूडेंट nakseer का निकलना, नाक में से खून आना, वो क्यों होता है, ज़रा सिंपल वर्ड में समझ लेते हैं क्या रीजंस होते हैं। एक्चुअली में क्या होता है, जो हमारी नाक है ना, वो हमारी नाक सिर्फ जो है ओनली नाक का जो फंक्शन है, वो नाक का फंक्शन एक सिंपल नहीं होता कि सिर्फ ब्रीथ करना, कि सांस लेने ही के काम आती है, बल्कि स्टूडेंट हमारी नाक जो है हमारे पांच सेंस ऑर्गन, जी हाँ, हमारी बॉडी में पांच सेंस ऑर्गन में से एक इंपॉर्टेंट ऑर्गन है। ये क्या करती है, ये ब्रीथिंग में हेल्प करती है, इवन स्मेल करने में, जी हाँ, किसी चीज़ को सूंघते हैं तो वो भी नाक से सूंघते हैं, या फिर हम कह सकते हैं कि जो हमारी नाक है स्टूडेंट, वो हमारी नाक किसका काम करती है, ह्यूमिडिटी ऑफ एयर, यानी जो हवा हमारी बॉडी के अंदर जा रही है उसको क्या करती है, नम करती है, है ना। एक तरह से कहें कि अगर बहुत ज़्यादा ठंडी हवा है तो उसको गर्म करती है, बहुत ज़्यादा गर्म है तो उसको जो है हमारी बॉडी के टेम्परेचर के अकॉर्डिंग जि, जिस तरह की हमें हवा, एयर हमें बाहर से चाहिए, उस तरह का जो है नाक क्या करती है, एक तरह से फिल्ट्रेशन का काम करती है। क्योंकि हमारी नाक में क्या होते हैं, म्यूकस होती है और नाक में nose हेयर होते हैं। आपको बताता हूं बच्चों, जो हमारे nose के हेयर होते हैं स्टूडेंट, बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, जाल की तरह होते हैं जो आने वाली बाहर से डस्ट को रोकते हैं, और हमारी नाक के अंदर जो म्यूकस जो नाक भी कहते हैं, वो क्या करती है, आने वाले डस्ट पार्टिकल्स और बहुत सारे बैक्टीरिया जर्म्स को भी अंदर जाने से रोकती है, जो हमारी बॉडी के लिए इंटरनली हार्मफुल होते हैं, जो पैथोजन होते हैं। ठीक है, तो इवन हमारी बॉडी क्या करती है, controlling the temperature of air, जैसे मैंने आपको बताया, नम करती है, और हवा को क्या करती है, कंट्रोल कर, उसका जो टेम्परेचर है उसको बढ़ाना घटाने का काम भी कौन करती है, हमारी नाक करती है। बट यहां हमें देखना है कि जो हमारी नाक की ब्लीडिंग होती है वो किस किस वजह से होती है। तो जो हमारी nose की ब्लीडिंग है उसको कई पार्ट्स में डिवाइड करा हमने। जैसे पहला है कोई लोकल कारण हो सकता है, या सिस्टमैटिक हो सकता है, या हम एनवायरमेंटल कह सकते हैं, इवन हम क्या कह सकते हैं, मेडिसिन। जी हाँ, जितनी भी nose में आने वाली जो ब्लीडिंग है उसको हम इतने में कैटेगराइज करते हैं। चलो नंबर वन बाई देखते हैं कि loss of, loss of blood vessels to surface in the nose. जी हाँ, हमारी नाक के अंदर, अगर हम, हम नाक के अंदर की बात करें, नाक में के बच्चों हम बात करते हैं, तो हमारे नाक में दो हिस्से होते हैं। एक ये वाला हिस्सा होता है जिसको बच्चों हम क्या बोलते हैं, इंटीरियर कहते हैं, इंटीरियर वाला हिस्सा होता है, ठीक है, इंटीरियर वाला हिस्सा, और ये वाला जो होता है ये पोस्टीरियर हिस्सा होता है। तो नाक में से जो खून आता है, जो nose से ब्लड आ जाए, दो वजह से आता है, या तो कोई इंटीरियर प्रॉब्लम है या फिर कोई पोस्टीरियर प्रॉब्लम है। बट मैक्सिमम टाइम में, जी हाँ, 80%, लगभग 80% जो नाक में से ब्लड आता है, जो खून आता है, वो हमारे एंटीरियर पार्ट की वजह से आता है। क्यों ऐसा क्यों होता है स्टूडेंट? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हमारी नाक के अंदर का जो सबसे ऊपर वाला पोर्शन होता है, ये वाला, जिसको हम यहाँ पर क्या होती है, फेशियल आर्टरीज होती हैं, है ना, वेन्स होती हैं, और उसकी कैपिलरीज होती है जो बहुत सारी होती है, और कह सकते हैं एक तरह से गुच्छे में होती है, एक तरह का क्या होता है, नेटवर्क होता है आर्टरी वेन्स के कैपिलरीज का। जी हाँ, जिसको हम क्या बोलते हैं, कीसलबैच प्लेक्सस भी कहते हैं। ठीक है, ये क्या होता है, किसी वजह से इसका बर्स्ट हो जाना, जी हाँ, आर्टरी या वेन्स का किसी तरह से जो है कैपिलरीज का बर्स्ट हो जाना, छिल जाने की वजह से नाक में ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है। अब वो कैसे होती है ये देख लेते हैं। जैसे यहाँ पर कोई प्रॉब्लम होगी तो तुरंत क्या होगा, नाक में से खून आने लगेगा, हमारे नॉस्ट्रिल से जो है ब्लड बहने लगेगा। ठीक, अब ये किन किन वजह से होता है जरा ये समझ लेते हैं ना, ये समय देखना है। ठीक, तो पहले स्टूडेंट हम बात करते हैं, चलिए तो देख लेते हैं पहले में क्या होता है। नंबर वन हम बात करते हैं putting the finger in the nose. जी हाँ, 80% बच्चों में जो ये नाक में जो है ब्लड आता है क्योंकि वो अपनी फिंगर को अपने नाक में देते हैं। इवन क्या कह सकते हैं, put the object in nose, या फिर कोई चीज़ उन्होंने क्या लिया, छोटा बच्चा होता है, नाक में कोई चीज़ उन्होंने जो है, ये मान के चलिए कोई चना हुआ या कोई ऐसी चीज़ हुई जो नाक में गई और जिसकी वजह से नाक छिल गई, या जैसे नाक में बहुत से लोग उंगली करते हैं बच्चे खास करके, तो नेल्स बड़े होते हैं बच्चों के नॉर्मली, और वहां से क्या होता है, ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला, ये वाला, इसको मैंने आपको बताया इंटीरियर पोर्शन nose का, वो छिल जाता है, जिसकी वजह से क्या होती है स्टूडेंट, ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है। इवन और क्या देखा गया है, अगर हम बात करें तो हम कह सकते हैं सीवियर कोल्ड, जी हाँ सीवियर कोल्ड में भी, जी हाँ बहुत ज़्यादा नज़ले में भी क्या हो जाता है, जो है ब्लड आना शुरू हो जाता है। और dry air in cause of जो है क्रस्टिंग इन nose, जी हाँ एकदम से जब क्या होता है स्टूडेंट, जब जो है हमारी नाक में ड्राई एयर जाती है, या एकदम आप एसी में पहुंच गए या बहुत ज़्यादा गर्मी हो गई और वहां पर जो हवा चल रही है वो सूखी हवा है, वो उसमें मॉइस्ट नहीं है, तब भी हमारी नाक से क्या होता है, ब्लड जाने लगता है। यही वजह होती है कि अक्सर गर्मी में बच्चों को nakseer छूट जाती है, क्योंकि रीज़न क्या होता है, वो ड्राई एयर होती है, गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही होती है और वहां पर जो आर्टरी का प्रेशर होता है बढ़ने की वजह से वो बर्स्ट हो जाती है और nakseer यानी जो है हम कह सकते हैं Epistaxis हो जाता है। इवन अगर क्या हुआ है, ट्रॉमा टू nose और face और हेड, जी हाँ किसी ने आपके नाक पे गुद मार दिया, किसी से लड़ाई हो गई है, तब भी क्या होता है, नाक से ब्लड आने लगता है। और अगर हम बात करें तो drugs consume by the inhalation, बहुत से लोग, जी हाँ बहुत से कोकिन गांजा लेने वाले जो इनहेलेशन करते हैं nose से, जो ड्रग्स अब्यूज्ड होते हैं, उनको भी नाक से खून आने की बहुत शिकायत होती है, बड़ा कॉमन देखा जाता है उनके अंदर। सम केमिकल, जी हाँ कुछ केमिकल में जैसे पेंट हुआ ऐसे पेंटर जो या कंपनियां जिसमें लोग बस पेंट में यानी केमिकल के आसपास रहते हैं, पेंट भी हो सकते हैं और बहुत सारे केमिकल हो सकते हैं, तो उनको भी नाक में से ब्लड आने की बहुत कॉमन शिकायत होती रहती है। इवन बहुत से लोग क्या करते हैं, क्लाइंबिंग ऑन माउंट, यानी जो लोग ऊपर जाते हैं, हाँ एल्टीट्यूड वाला पोर्शन में जाते हैं, एकदम से बढ़ जाता है, तो वहां पर क्या होता है, ऑक्सीजन की कमी होती है, जिसकी वजह से हमारी nose जो है अंदर से ड्राई हो जाती है और एकदम जो है क्या आने लगती है बच्चों, ब्लड आने लगता है। तो ये भी nakseer का एक होता है। इवन बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेने से, जी हाँ, जब हम किसी बात को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, स्ट्रेस ले जाते हैं, तब भी जो है देखा गया है कि नाक में से ब्लड आने लगता है। Even very high blood pressure, जब बहुत से हमारी बॉडी का ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा तब भी नाक में से खून आ सकता है। टू मच अल्कोहल कंज्यूमर, और एक वजह होती है जो बहुत, जो लोग बहुत ज़्यादा क्या करते हैं, अल्कोहल लेते हैं, अल्कोहलिक होते हैं, उनकी नाक में से ब्लड में से, अ, उनकी नाक में से ब्लड आना, खून आना, ये बड़ा कॉमन देखा गया है स्टूडेंट। इवन प्रेगनेंसी, जी हाँ, प्रेगनेंसी के टाइम भी नाक में से ब्लड आना ये कॉमन है, ठीक है। नेक्स्ट वन स्टूडेंट देखते हैं तो क्या होता है, मैं क्या लिखा है, medicine use to prevent blood clot and heart attack. जी हाँ, ऐसे लोग जिनको हार्ट की प्रॉब्लम है तो उनको खून पतला करने की, जी हाँ, खून को डाइल्यूट करने के लिए क्या दी जाती है, कुछ मेडिसिन दी जाती है। कभी-कभी उन मेडिसिन की वजह से भी नाक में से क्या आता है स्टूडेंट, ब्लड आ जाता है, खून आ जाता है। इवन ट्यूमर इन nose, जी हाँ, नाक में ट्यूमर होने से भी ब्लड में जो है नाक में खून आने की जो शिकायत है बहुत कॉमन हो जाती है स्टूडेंट। नेक्स्ट वन हम बात करें तो ब्लड डिसऑर्डर, जी हाँ, ब्लड में कभी डिसऑर्डर होता है, कोई बीमारी होती है, तब भी क्या होता है स्टूडेंट, नाक में से खून आ जाता है। डायबिटेड सेप्टम इन nose, जी हाँ, हमारे नाक के दो पोर्शन होते हैं, लेफ्ट और राइट है ना, दो नॉस्ट्रिल होते हैं, दोनों के बीच में क्या होता है, एक दीवार होती है, सेप्टम होता है। तो अगर ये सेप्टम कैसा है, थोड़ा सा टेढ़ा है, तो यहाँ पर भी नॉर्मल इन जनरल सेप्टम इस तरह से होता है, लेकिन अगर यहाँ पर ये वाली प्रॉब्लम आ रही है तो भी नाक में से क्या हो सकता है बच्चों, ब्लड आ सकता है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक। अब बात आती है कि अगर ये सारी प्रॉब्लम्स होती हैं फोर्सफुली, जी हाँ, एक चीज़ और आ, आ गई है कि अगर बहुत से लोग क्या करते हैं, बार बार ज़बरदस्ती नाक साफ करते रहते हैं, फोर्सफुली छींकते रहते हैं, ठीक है, तो ऐसे में भी बच्चों क्या हो सकता है कि जो है नाक में से या nose में से ब्लड आ सकता है। अब अगर किसी की nakseer चल जाए तो क्या करना है, ये इंपॉर्टेंट है, इस वीडियो का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट ये है, जरा ये समझ लेना क्योंकि नॉर्मली चलता रहता है। तो nakseer aane par क्या करना है, नॉर्मली सॉफ्ट पार्ट को, जी हाँ, हमारे nose के सॉफ्ट पार्ट को ऐसे बंद करके रखना है, ये वाला पोर्शन, और ऐसे रखना है आगे, ऐसे पीछे नहीं करना। जी हाँ, बड़ा कॉमन होता है, बहुत से लोगों ने देखा है कि किसी को nakseer चली पीछे को लिटा दिया, ऐसे नहीं करना है, ये बंद करना है सात से आठ मिनट, दस मिनट, ठीक है, कुछ लोग दो मिनट भी कहते हैं, बट इन जनरल पाँच से आठ मिनट लग जाते हैं क्लॉटिंग होने में, ठीक। तो ये रखना है और ऐसे पीछे को करना है, सॉरी आगे को करना है, पीछे को नहीं करना है। क्यों नहीं करना है, रीजन बताता हूं बच्चों। अगर आप ऐसे पीछे करेंगे तो जो ब्लड एकदम से बंद तो होता नहीं, कोई लाइट का स्विच तो है नहीं आपने एकदम से बंद, स्विच ऑफ किया लाइट बंद हो गई, ऐसा नहीं होता है, टाइम लगता है इस चीज़ में। तो जो ब्लड है वो पीछे को जाकर, क्योंकि nose हमारी खुल रही होती है हमारे ना ओसोफेगस के साइड जहां पर खुल रही होती है, ठीक है, फैरिंक्स में हमारा हो रहा होता है ये सारी चीज़ें, तो ब्लड पेट में चला जाता है जो फीकस में आता है फिर। ये तो चलो ठीक है, चल जाएगा। बट अगर ये ब्लड हमारे लंग्स में आ गया, जी हाँ ट्रैकिया में पहुंच गया, लंग्स में आ गया, तो थोरेसिक प्रॉब्लम हो जाएगी और ये एक सीवियर प्रॉब्लम होगी। तो इसलिए कभी भी किसी की nakseer चलते हुए देखें तो नाक बंद करके आगे रख दीजिए, एक चीज। दूसरी स्टूडेंट हम बात करेंगे अप्लाई द आईज जो है एक्सटर्नली, और बर्फ को यहाँ रख दीजिए कहीं यहाँ पर, अगर यहाँ निकल रहा है तो यहाँ रख दीजिए, यहाँ रख दीजिए, इस वाले पोर्शन पे रख दीजिए, ठीक है। या इवन आसपास अगर कोई नल हो तो ऐसे सर करके कुछ देर सर पर आराम से, जल्दी नहीं, ठंडा पानी नहीं, एक नॉर्मल वाटर से आप उसको थोड़ा सा रिलैक्स मोड में करने के लिए कर सकते हैं, ठीक है। इवन बहुत सारे लोगों को बार बार बहुत से लोगों को तो प्रॉब्लम ही रहती है ये, है ना, तो क्या कहते हैं कुछ यूज, अ, क्या है नेजल ड्रॉप, जी हाँ कुछ नेजल ड्रॉप्स आती हैं जिनको बार बार उनको मॉइस्ट करते रहना चाहिए। लेकिन ये सारी चीज़ें, ये जो नेजल वाला पोर्शन है, अपने डॉक्टर से कंसल्ट किए बिना आप मेडिकल से नहीं लाएंगे, ठीक है स्टूडेंट। ये तो, तो ये चीज़ें, ये सारे के सारे हमारे जो पढ़ाने का मकसद सिर्फ इतना है कि आप अपने डॉक्टर से जाकर मिलिए, ठीक। ये वीडियो सिर्फ आपको एजुकेशन देने के लिए है, आपकी बीमारी को सही करने के लिए स्टूडेंट नहीं है, ये सिर्फ एजुकेशनल पर्पस है क्योंकि बेसिक नॉलेज है, ये बिल्कुल बेसिक है, ठीक है। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है, आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए। Thank you, thank you so much.